Hello viewers, welcome to my channel SSCLASSES। मैं स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अपने चैनल पे। तो आज हम लोग पढ़ेंगे क्या, chemistry, generalscience chemistry forallgeneralcompetition. Okay, उसमें टॉपिक मैंने आज लिया है ऑक्सीकरण और अवकरण। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं और हम लोग इसको पढ़ लेंगे ताकि हम लोगों का क्वेश्चन इससे रिलेटेड जो भी कुछ आए वो छूटे नहीं। चलिए, तो ज़्यादा बातचीत नहीं करनी है अपने को, लेकिन अब हम लोग इस पे आते हैं कि हम लोग को पढ़ना क्या है। कॉम्पिटेटिव लेवल पे जितना आता है वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो देखिए, ये हम लोग पढ़ेंगे आज तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन बहुत फैमिलियर होगा आपके लिए, क्योंकि ये चीज़ हम लोग एक क्लास 8, 9, 10th, 11th, 12th तक पढ़ते ही रहते हैं। तो क्या है कि अब यहाँ पे जैसे ऑक्सीकरण अवकरण कहते किसको हैं, तो एक कॉन्सेप्ट होता है क्लासिकल कॉन्सेप्ट, यानी जो बचपन से, बचपन से नहीं कहेंगे उसे, कहिए एट से, एट से जो स्टार्ट हो जाता है। जैसे हम लोग जो पढ़ते हैं एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, जहाँ एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है उसे हम लोग कहते हैं कि ऑक्सीकरण हुआ। जहाँ से ऑक्सीजन का हटना हो जाता है और हाइड्रोजन का जुटना हो जाता है उसे हम लोग अवकरण कहने लगते हैं। तो ये क्लासिकल कॉन्सेप्ट है, जनरल कॉन्सेप्ट है, जो कि हम लोग मतलब शुरुआती दौर से पढ़ते होते हैं। दूसरा होता है आयनिक सिद्धांत के आधार पे, जो आप थोड़ा सा आगे जाके पढ़ते हैं। फिर तीसरा होता है इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत के आधार पे। तो हम लोग आज इन तीनों सिद्धांत के आधार पे कैसे डिफाइन करेंगे अपने ऑक्सीकरण अवकरण को, यानी ऑक्सीडेशन और रिडक्शन को, ये सारा कुछ आज हम लोग जान जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज सबसे पहले क्लासिकल कॉन्सेप्ट जो है हमारा, जनरल कॉन्सेप्ट जो है उसको पहले पढ़ेंगे हम लोग, ताकि एक बार रिवीजन हो जाए हम लोगों का, हम लोगों का काम बने आगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला तो क्लासिकल कॉन्सेप्ट में मैं एक बारी लिख देती हूँ, फिर आपको समझाती हूँ, ओके। तो ये देखिए, ऑक्सीडेशन किसे कहते हैं, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। आपको ऐसे याद करके रखना है दिमाग में, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन यानी ऑक्सीजन का जुड़ना, है ना। एडिशन मतलब आप समझते हैं, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन का मतलब हुआ कि ऑक्सीजन का जुड़ना। तो सी में ऑक्सीजन सी ओ टू बना, सी ओ टू, यहाँ ऑक्सीजन जुड़ जाए उसे क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन। नाम से क्लियर, ऑक्सीडेशन जिसमें ऑक्सीजन जुड़े, ठीक है। दूसरा है एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट। अब देखिए इसी एक डेफिनेशन से हो जाएगा। ऑक्सीजन का एडिशन, तो ऑक्सीजन क्या है, इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है, तो ऑक्सीजन का एडिशन तो साथ ही साथ हमको याद हो गया क्या भाई, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट। अगर किसी भी मतलब रिएक्शन में आप देखते हैं कि एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट हो रहा है तो आप समझेंगे कि वहाँ ऑक्सीडेशन हो रहा है। जैसे यहाँ पे दिखाया गया F E C L two plus C L two, तो यहाँ F E C L three बना, तो यहाँ पे क्या था, क्लोरीन इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है। ये जो मैं रेड से टच करूँगी वो आपको ध्यान रखना है कि उसके बारे में बात हो रही है। जैसे यहाँ क्या है, सी एल टू, ये इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है, तो यहाँ पे क्या हुआ, F E C L three हो गया, तो इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट का रेशियो बढ़ गया, तो इसे क्या कहेंगे, एडिशन हो गया इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट का, तो दैट इज Oxidation-Reduction, ठीक है। फिर क्या है, removal of hydrogen, just opposite होगा। देखिए ये दो बातें हैं, आपने याद कर ली तो दो अपोजिट बात है। चूंकि देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कुछ भी आ सकता है, दैट्स वाई कहीं भी कोई भी स्कोप नहीं छोड़ना आपने लोगों को, ठीक है। तो जैसे यहाँ क्या है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, तो जस्ट इसका उल्टा हो गया रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, यानी हाइड्रोजन हटेगा तो भी क्या कहलाएगा, ऑक्सीडेशन कहलाएगा। तो H two S plus B R two, तो two H B R plus S. आपने क्या देखा यहाँ पे, हाइड्रोजन का रिमूव हो गया, हाइड्रोजन यहाँ से हट गया और एच बी आर यहाँ बना और सल्फर आपका निकल गया। तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन को आपका जहाँ रिमूव हो रहा है हाइड्रोजन उस पोर्शन को क्या बोलते हैं हम लोग, ऑक्सीडेशन। फिर क्या है नेक्स्ट है रिमूवल ऑफ, जैसे चूँकि हाइड्रोजन क्या है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, हाँ, तो आपको याद रखना आसान हो जाएगा। इलेक्ट्रोपॉजिटिव, तो यहाँ पे फोर्थ नंबर पे क्या है, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट, यानी इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट का रिमूवल क्या कहलाएगा, ऑक्सीडेशन कहलाएगा। बस एक ध्यान से आप देखेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपने ये दोनों याद कर लिया, जस्ट इसके अपोजिट लेके आ जाना है आपको कि नहीं कैसे पढ़ना है। एडिशन ऑफ ऑक्सीजन तो removal of hydrogen, addition of electronegative element तो यहाँ पे रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट हो जाएगा। तो यहाँ क्या है देखिए, two K I plus H two O two, तो आई टू बना और के ओ एच। तो यहाँ आप क्या देख रहे हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट क्या है, के है, के का रिमूवल हो गया, आई बन गया और के ओ एच यहाँ बन गया। तो यहाँ पे ये क्या हो गया, ये Oxidation-Reduction का पार्ट हो गया, यहाँ से रिमूवल ऑफ हो गया ना ये, तो ये आपका Oxidation-Reduction का पार्ट हो गया। तो देखिए अभी सिर्फ Oxidation-Reduction पढ़ना है हम लोगों को, लेकिन कोई भी ऐसा रिएक्शन नहीं होता है जो अकेला ऑक्सीडेशन होगा अकेला रिडक्शन होगा। जब भी होता है तो साइमल्टेनियसली चलता है, Oxidation-Reduction और Oxidation-Reduction और Redoxreaction साथ चलता है। दैट्स वाई इस रिएक्शन का नाम क्या होता है, redox reaction, जो आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले जो ज़रूरी है, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के व्यू से आपके लिए ज़रूरी था, मैंने उसको इस तरीके से लिख के दिया है ताकि आपके पॉइंट आउट कर लें आप लोग भी अपनी कॉपी पे और आप इसको ध्यान रखें। देखिए साथ ही साथ आप चलेंगे हम लोग रिडक्शन। तो देखिए जस्ट क्या है, ये एडिशन नंबर फर्स्ट क्या है, addition of hydrogen, hydrogen add होगा तो उसे क्या कहेंगे, रिडक्शन कहेंगे। तो रिएक्शन दिया है N two plus three H two, two N H three. तो आपने क्या देखा, एडिशन हो गया हाइड्रोजन का, दैट इस, इसको क्या कहेंगे हम लोग, रिडक्शन रिएक्शन कहेंगे। उसी तरह से चूंकि हाइड्रोजन इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है तो एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट को क्या बोलेंगे हम लोग, रिडक्शन बोलेंगे। तो यहाँ पे हम लोगों का क्या है कि मरकरी जो है, मरकरी जो है हमारा वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है देन एस एन से। तो यहाँ पे क्या हो गया, एडिशन ऑफ, आप देख रहे हैं एडिशन ऑफ एच जी, यहाँ एच जी, यहाँ पे, यहाँ इसको बैलेंस करने के लिए टू एच जी लिखा गया, यहाँ एच जी टू है, दो मॉलिक्यूल है इसका। तो क्या हुआ, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट हो गया, तो वो क्या कहलाएगा आपका, एडिशन रिडक्शन कहलाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है removal of oxygen, just same है, कोई ज़्यादा परेशानी आपको नहीं होनी है। Removal of oxygen Z N O plus C, तो देखें यहाँ पे क्या हो गया, रिमूव हो गया, ऑक्सीजन हट के इसके साथ चला गया, तो जेड एन बच गया, सी ओ निकल गया, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो ये क्या हो गया, यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि रिडक्शन रिएक्शन हो गया। उसके बाद रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट, देखिए फोर्थ नंबर पे क्या है, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट। तो रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट, यहाँ क्लोरीन इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट हुआ, तो यहाँ क्लोरीन थ्री है जबकि यहाँ क्लोरीन टू हो गया, तो क्या हो गया, एक घट गया तो रिमूव हो गया, तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, रिडक्शन रिएक्शन कहेंगे। ठीक है, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। तो ये पॉइंट हो गया कि मान लीजिए इसमें से किसी भी तरह का ऑप्शंस में दिया रहेगा तो आप बनाने के लिए रेडी होंगे, आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस ऑक्सीजन, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, अगर ऑक्सीडेशन है तो ऑक्सीजन ही क्या है, इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है, तो एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट क्या कहलाएगा आपका, ऑक्सीडेशन। जस्ट उसी तरह से आप रिडक्शन को भी याद कर लेंगे दिमाग में, ताकि आपका ऑप्शन गलत नहीं टिक हो जाए। ओके, तो चलिए अब ये हम लोगों ने क्लासिकल कॉन्सेप्ट पढ़ा है अभी। अब हम लोग पढ़ेंगे क्या, आयनिक सिद्धांत के आधार पर, यानी आयनिक, आयंस का मतलब क्या होता है, आयंस कितने प्रकार के होते हैं, मेनली आयंस दो प्रकार के होते हैं, धन आयन, धन आयन जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, कटायन, कटायन बोलते हैं ना, हाँ कटायन, और एक होता है ऋणायन, ऋणायन मतलब अनायन, अनायन, ठीक है। तो ये बातें हो गई। तो यहाँ पे अब हम लोग का आधार क्या होगा पढ़ने का, ये आयनिक सिद्धांत, यानी आयन्स के हिसाब से हम लोग पढ़ेंगे कि आयन के घटने बढ़ने से। तो ये देखिए ऑक्सीकरण इस एक, आयनिक सिद्धांत के आधार पे क्या होगा, आयन पर धन आवेश बढ़ जाता है या ऋण आवेश कम हो जाता है। तो धन आवेश बढ़ गया तो ऑक्सीकरण, बस आपको ध्यान रखना है धन आवेश बढ़ गया तो धन आवेश बढ़ेगा तो ओबियस है कि ऋण आवेश घटेगा। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ देखिए F E C L two है और F E C L three बनता है, तो एक क्लोरीन के ऊपर एक निगेटिव चार्ज होता है क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन लेता है एक क्लोरीन, तो दो क्लोरीन के ऊपर दो निगेटिव चार्ज होगा और जब इस दो निगेटिव चार्ज है तो उस दो निगेटिव को न्यूट्रल करने के लिए दो पॉजिटिव चार्ज इस पे आएगा। तो फेरस के ऊपर क्या हो गया, दो पॉजिटिव चार्ज हो गया। अब यहाँ देखेंगे जो प्रोडक्ट है हमारा तो उसमें क्लोरीन कितना है, तीन है, तो तीन क्लोरीन पे तीन नेगेटिव चार्ज, तो इस तीन क्लोरीन के निगेटिव चार्ज को न्यूट्रल करने के लिए तीन पॉजिटिव चार्ज आएगा किस पे, आयरन पे। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, पॉजिटिव चार्ज ग्रो कर रहा है, प्लस टू से प्लस थ्री हो रहा है। तो ये क्या हो गया हमारा ऑक्सीकरण अभिक्रिया, यहाँ से यहाँ तक में क्या हो गया, ऑक्सीकरण का प्रोसेस हो गया, ये यहाँ से यहाँ तक में, ठीक है। तो कहने का अर्थ ये है कि देखिए यहीं से एक चीज़ और आपके समझ में आया कि F E plus ion plus two से प्लस थ्री कैसे बनेगा, जब एक और इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, क्योंकि धनायन कब बनता है, जब इलेक्ट्रॉन लूज होता है, इलेक्ट्रॉन लूज होता है तब धनायन बनता है। तो यहाँ एक प्लस टू था तो प्लस थ्री बनने के लिए एक और इलेक्ट्रॉन का लूज हुआ, तब ये प्लस थ्री में कन्वर्ट हुआ, है ना। तो इसी चीज़ को फिर मैं यहाँ आपको पढ़ाऊंगी अभी तुरंत इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत, यानी इलेक्ट्रॉन के सिद्धांत पर। तो क्या होगा कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा तो ऑक्सीकरण होगा, और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा तो क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा। तो क्लियर है, इसमें सब एक दूसरे से रिलेट करता है, कुछ अलग नहीं है। लेकिन क्या है यहाँ पे बताना आपको एक एक चीज़ इसलिए है क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्या होता है ना कि ऑप्शंस होते हैं, ऑप्शंस पे कौन सा ऑप्शन किस तरीके से दिया जाए इस पे आधारित होता है कि आप कैसे बनाएंगे उसको, ठीक है। तो चलिए ये हो गया ऑक्सीकरण। जस्ट इसी तरह से हम लोग इसका जस्ट उल्टा पढ़ेंगे क्या, अवकरण में तो वहाँ क्या हो जाएगा, आयन पर धन आवेश घट जाएगा और ऋण आवेश बढ़ जाएगा, तो उसको क्या कहेंगे, अवकरण कहेंगे। तो चलिए अवकरण को भी हम लोग लिख लेते हैं। अब देखिए अवकरण क्या है हमारा, आयन पर धन आवेश घट जाएगा और ऋण आवेश बढ़ जाएगा। तो उसके लिए देखिए एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं। यहाँ पे क्या है, S N C L four, S N C L two. आप ध्यान देंगे एक क्लोरीन पर एक निगेटिव चार्ज होता है, तो चार क्लोरीन पे फोर निगेटिव चार्ज हो जाएगा, होगा ना। इस फोर निगेटिव चार्ज को न्यूट्रल करने के लिए आपके एस एन के ऊपर कितना होगा, फोर पॉजिटिव चार्ज होगा। ये क्लियर है कि न्यूट्रल होता है, न्यूट्रलाइजेशन का खेल है सारा। न्यूट्रल होने के लिए जितना पॉजिटिव निगेटिव चाहिए आपको उसको करना पड़ता है। ऑक्सीडेशन नंबर निकालने में इसका यूज होता है, जो आगे मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ क्या है, S, S N four plus हो गया। अब आप आगे बढ़िए, प्रोडक्ट पे आइए। तो दो क्लोरीन है यहाँ पे, तो दो क्लोरीन, एक क्लोरीन पे एक निगेटिव, तो दो क्लोरीन पे दो निगेटिव। तो इस दो निगेटिव को बैलेंस करने के लिए दो ही पॉजिटिव ना होगा यहाँ पे। तो आपने क्या देखा, धन आयन घट गया, धन आयन घट गया, यानी इस पे प्लस फोर था तो ये प्लस टू हो गया। तो इस प्रोसेस को, इस दूरी तक के प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम लोग, अवकरण कहेंगे, रिडक्शन कहेंगे। तो आयन मतलब आयनिक सिद्धांत के आधार पर सिर्फ आपने क्या याद कर लेना है कि धन आवेश का मात्रा बढ़ गया तो ऑक्सीकरण है, और आपका अगर धन आवेश का मात्रा घट गया तो वो अवकरण है। तो ये हो गया आयनिक सिद्धांत पर। अब जस्ट मैंने अभी जस्ट बोला है कि इसी चीज़ को मैं यहाँ बताऊंगी आपको इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत पे। बहुत ईजी है आपके लिए क्योंकि ये आपने पढ़ा क्या होगा, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीकरण, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन अवकरण, ठीक है। क्योंकि प्लस फोर से प्लस टू कैसे हुआ होगा, दो इलेक्ट्रॉन इसने लिया होगा तभी तो ये प्लस फोर से प्लस टू हो जाएगा। प्लस फोर से प्लस टू होने के लिए इसके पास और दो इलेक्ट्रॉन ऐड हुआ। तो चलिए इसके अब इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत के आधार पे भी हम लोग पढ़ लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो देखते हैं हम लोग। तो ये देखिए बहुत आसान है और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा आप। अभी के समय में सबसे इम्पोर्टेंट है आपका, इसे बहुत सारा क्वेश्चन बनता है आपको जो आपने याद भी रखना होता है। जैसे देखिए सबसे पहले ऑक्सीकरण, लॉस ऑफ वन और मोर इलेक्ट्रॉन, जो एक से अधिक इलेक्ट्रॉन का लॉस करे, एक इलेक्ट्रॉन का दो, मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, बस इतना याद रखना आपको। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीकरण, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीकरण। तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा तो ऑक्सीकरण है, तो लॉस कैसे हो रहा है, सोडियम, सोडियम प्लस आयन बना रहा है, तो यहाँ पे ये क्या हुआ, ये ऑक्सीकरण है। फिर क्या है आपका एफ ई टू प्लस है, ये और इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया तब ना इस पर एफ ई थ्री प्लस हुआ, क्योंकि ये हम लोग जानते हैं पॉजिटिव चार्ज तभी होता है जब इलेक्ट्रॉन लूज होता है, तो पॉजिटिव चार्ज गेन कर रहा है यानी इलेक्ट्रॉन लूज हुआ। तो एफ ई टू प्लस से एफ ई थ्री प्लस बन जाना क्या हो गया, ऑक्सीकरण हो गया, ठीक है। उसी तरह से अवकरण में हम लोग क्या पढ़ेंगे, gain of electron, gain of electron अगर होता है तो अवकरण हो गया, यानी क्लोरीन क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन लेके सी एल माइनस बना रहा है, तो ये क्या है, अवकरण है। उसी तरह से एफ ई थ्री प्लस है, उसको आप इलेक्ट्रॉन दे दिए तो क्या हुआ, एक इलेक्ट्रॉन आपने दिया तो इसका थ्री पॉजिटिव एक निगेटिव से कैंसिल होगा तो टू पॉजिटिव बच जाएगा, तो एफ ई टू प्लस हो गया। तो आप क्या देख रहे हैं यहाँ पे कि गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो गया, तो ये क्या हो गया, अवकरण। अब आपको देखिए मैं एक बारी फिर से बोलूँगी कि आप इसको कोरिलेट करके देखें। आप जो मैंने कहा कि ये आपने पढ़ा, ये पढ़ा, सब एक है। क्या है यहाँ पे, थ्री प्लस से टू प्लस हो गया, तो ये क्या हुआ, अवकरण। यहाँ भी हो रहा था ना, फोर प्लस से प्लस टू हो रहा था तो अवकरण। यानी आप सिर्फ इसको, मैं मैं आपको एक बात बता रही हूँ कि अगर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कोई क्वेश्चन करना है तो ये याद रखिए आपका सारा मुश्किल दूर हो जाएगा। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, और ये ऑक्सीजन का जुड़ना, हाइड्रोजन का हटना, ये सारी बातें तो बहुत पहले से पढ़ते हैं हम लोग, इसलिए याद रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया, जैसे यहाँ पे एस एन फोर प्लस है तो टू इलेक्ट्रॉन लिया तो एस एन प्लस टू में कन्वर्ट हुआ, तो ये भी क्या हो गया, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन किया, इसलिए क्या हो गया। यानी आप ये ध्यान रखिए पॉजिटिव चार्ज अगर आपका इधर से घट गया तो अवकरण, पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया तो ऑक्सीकरण, जो यहाँ मैंने आपको बताया है, ये दोनों आपको फैमिलियर एक जैसा लगेगा। तो चलिए ये हो गया हम लोगों का। अब यहीं पे एक और बात हम लोग कर लेते हैं, क्या, ऑक्सीकरण अवकरण जितने तरीके से हमें पढ़ना था हमने पढ़ लिया। अब हम लोगों को क्या जानना है भाई कि ऑक्सीकारक और अवकारक। तो चूंकि अभी ऑक्सीकरण अवकरण चल रहा है तो अभी तुरंत आप समझ जाएंगे। तो ऑक्सीकारक और अवकारक आप कर लें। तो ऑक्सीकारक किसे कहते हैं हम लोग, oxy oxidising and reducing agent नाम है।
तो किसे कहते हैं? जिस कि जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है, मतलब जिसका ऑक्सीकरण, मतलब ऑक्सीकरण आप क्या देख रहे हैं यहाँ पे, इसका ऑक्सीकरण हो रहा है, Na से Na प्लस कन्वर्ट हुआ तो ये ऑक्सीकरण में आ गया। तो जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है उसे रिड्यूसिंग एजेंट कहते हैं। बड़ा ना मतलब ये हो जाता है, कन्फ्यूजन होता है ना, तो कंफ्यूज नहीं होइए। जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण का होता है उसे रिड्यूसिंग एजेंट कहते हैं और जिस पदार्थ का अवकरण होता है उसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं। जस्ट अपोजिट आपने याद कर लेना है। और कुछ ऐसे भी पदार्थ हैं जो दोनों ही बिहेवियर शो करते हैं। सब किसी रिएक्शन में आपको ऑक्सीडाइजिंग की तरह बिहेव करेंगे और किसी रिएक्शन में वो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करते हैं। तो उनका कुछ है जो आपको एक जगह दे दिया जाएगा ताकि आप उसे याद करके दिमाग में फिट कर लें, ठीक है। तो बस कुछ नहीं है, ऑक्सीडाइज ऑक्सीडे क्या कहते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट में बस उसको मैं लिख देती हूँ और एक बार आप उसे अपनी कॉपी पे भी कर लेना, ठीक है। तो ये देखिए क्या है, जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है वो रिड्यूसिंग एजेंट कहलाता है। जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण प्रोसेस ऑक्सीकरण हुआ तो एजेंट कैसा होगा, अवकारक, रिड्यूसिंग एजेंट। यानी ऑक्सीडेशन अगर हुआ, ऑक्सीडेशन प्रोसेस में, ऑक्सीडेशन में जो आपका ऑक्सीकरण में पार्टिसिपेट करेगा वो कहलाएगा रिड्यूसिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है, है ना। तो देखिए ऑक्सीकरण होगा तो अवकारक, ऑक्सीकरण अवकारक, उसी तरह से अवकरण तो ऑक्सीकारक, ठीक है। अवकरण यानी रिडक्शन, तो रिडक्शन होगा, रिडक्शन तो क्या कहलाएगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो अब ये देखिए इसको रटना नहीं पड़ेगा आपको, सिर्फ याद क्या रखना है अपना कि हमारा ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हमको मालूम रहेगा तो हम लोग इसका कर लेंगे, ढूंढ लेंगे कि कैसे होगा। जैसे देखिए एग्जाम्पल आपका यहाँ पे है, इसका ऑक्सीकरण हुआ है सोडियम का, तो सोडियम यहाँ पे एन ए, एन ए क्या हो गया, रिड्यूसिंग एजेंट हो गया, ठीक है, क्योंकि इसका ऑक्सीकरण हुआ है। उसी तरह से यहाँ पे क्लोरीन है, तो क्लोरीन क्या हो गया हमारा, क्लोरीन चूँकि अवकरण में भाग लिया है, अवकरण है, तो ये एजेंट कैसा हो गया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया। बस इतना से याद रखना है आपने, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। और एग्जाम्पल्स जब आप बनाएंगे तो और ज़्यादा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होता चला जाएगा। तो इस तरीके से आज के वीडियो में हम लोगों ने ऑक्सीकरण अवकरण का जो कॉन्सेप्ट था, जितने भी प्रकार से था, वो मैंने आपको समझा दिया है यहाँ पे। तो I hope कि आपको समझ में भी आ गया होगा। ऑक्सीकरण अवकरण भी आपने समझ लिया। अगले क्लास में हम लोगों को बनाना है अब ऑक्सीकरण अवकरण। चूँकि मैंने यहाँ पे आपको कहा है कि कोई भी रिएक्शन अकेले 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 नहीं रहेगा, जब भी होगा redox reaction कहलाएगा मिल के, यानी हाफ हाफ रिएक्शन ऑक्सीडेशन होता है, हाफ रिएक्शन अवकरण होता है और दोनों मिल के बनता है तो ऑक्सी redox reaction कहलाता है। तो वो मैं अगले कॉन्सेप्ट में आपको दूंगी अगले क्लास में।
और आगे ऑक्सीडेशन नंबर निकालना भी हम लोग को सीखना है अभी। तो चलिए, आई होप कि आपको जितना यहाँ पे बताया गया आपके समझ में आया हो। अगर आप लोगों के समझ में नहीं आता है, आप वीडियो देखते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, बताइए मुझे, ताकि और इम्प्रूव किया जाए कि किस तरीके से आप लोगों को सिखाना है, समझाना है। जब तक आप कमेंट नहीं करेंगे तब तक कुछ आइडिया नहीं होता है, ठीक है। तो चलिए, अगर आपको आगे भी पढ़ाई जारी रखनी है मेरे साथ generalscience की तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है। और तब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you, take care.